अगर आपने Breaking Bad की जो सीरीज देख रखी है तो आप बेटर कॉल टू सोल ये सीरीज देखे बिना नहीं रह सकते या फिर आप इसे मिस नहीं कर सकते। अगर आपको नहीं पता था तो डोंट वरी, इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। Breaking Bad के अंदर एक आपको एक करैक्टर देखने को मिलेगा जिसका जो एक लॉयर का किरदार निभाता है, जिसका नाम Jimmy होता है। उसी को एक तरीके से एक अलग कहानी दिखाई गई है बेटर कॉल टू सोल के अंदर उसी करेक्टर की। यानी कि काफी सारे करेक्टर जो हैं वो Breaking Bad के अंदर आपको जो देखने को मिले थे उसमें बहुत सारे करेक्टर जो है वो बेटर कॉल टू सोल के अंदर आपको देखने को मिलेगा। एक तरीके से Jimmy जो है वो क्रिमिनल से लॉयर कैसे बनता है, उसकी स्ट्रगल, उसकी प्रॉब्लम, उसकी पर्सनल लाइफ में क्या क्या चीजें होती हैं, उसका करेक्टर डेवलपमेंट, साथ ही साथ Breaking Bad के अंदर आप लोगों को एक गन मैन कह सकते हैं कि जो कातिल होता है, एक गंजा यानी कि जिसका बूढ़ा होता है, बूढ़ा गंजा होता है जिसका नाम माइक होता है, उसका भी अच्छा खासा weightage Better Call to Saul के अंदर आपको देखने को मिलेगा। एक करेक्टर डेवलपमेंट भी अच्छे खासा किया गया है उसका भी। और जो मैंने ये सीरीज देखनी शुरू की जस्ट बिकॉज ऑफ एक सब्सक्राइबर है, उनका नाम है अतलिक, उन्होंने बार बार कमेंट करके कहा कि भाई Better Call to Saul series देखो, Better Call to Saul series देखो। और फिर इतने ज्यादा कमेंट आने के बाद लगा कि यार देख ही लेते हैं कि ऐसा इसमें क्या है। और सारा क्रेडिट उन्हीं को देखा हूं, मतलब देना चाहूंगा कि उनकी वजह से मैंने इतनी अच्छी सीरीज जो है वो मिस कर रखी थी, एटलीस्ट मैं उसको देख पाया बार बार कमेंट करने की वजह से। खैर फोकस करते हैं इसकी कहानी के ऊपर। देखो इसके अंदर टोटल छह सीजन हैं, मैंने चार सीजन तीन सीजन मैंने कंप्लीट कर लिए हैं और हर एक एपिसोड, हर एक सीजन के अंदर आपको दस एपिसोड देखने को मिलेंगे। और फर्स्ट सीजन देखने के बाद मुझे लगा कि मुझे इसका रिव्यू करना चाहिए, लेकिन वो इतना ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता है कि यार अपने आप को रोक ही नहीं पाया इसका सेकंड और थर्ड सीजन देखे बिना। इवन फोर्थ सीजन के भी मैं चार एपिसोड देख चुका हूँ, बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आया जैसी कहानी इसके अंदर दिखाई जाती है। मुझे नहीं लगा था कि यार इतनी बढ़िया तरीके से स्टोरी को डेवलप किया जाएगा। जो Jimmy McGill का जो करैक्टर है उसको कितना स्ट्रगल करना पड़ता है अपने आप को साबित करने के लिए। जैसे वो क्रिमिनल होता है, फिर वो लॉयर जब बनता है तो उसकी फैमिली में जाकर कैसे प्रॉब्लम आती है, फिर उसको वो कैसे टैकल करता है। इतना अच्छा है करेक्टर, वो काफी ज्यादा दिल से भी अच्छा है, लेकिन भाई साहब वो कमीना भी है। और जो Jimmy McGill का जो करेक्टर वो देखने में काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगता है। इसके जो डायलॉग हैं, जैसे इसका बोलने का जो तरीका है, इसका बिहेवियर है, जो चीजें हरकतें करता है, हर चीज वो करता है। इवन इस इंसान ने अपने आप को साबित करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी है। आपको एक अच्छा खासा स्ट्रगल देखने को मिलता है और बहुत अच्छा लगा। मतलब जिस तरीके से करेक्टर डेवलपमेंट Jimmy McGill के जो दिखाई गई है, जो एक लॉयर है, वो कैसे बेटर कॉल टू सोल की जो एक यहां तक ये इसका सफर तय करता है। मतलब जो कॉमर्शियल जो इसमें एडवर्टाइजमेंट जो इसने शुरू कर रखी है, बहुत सारी चीजें हैं आपको इस सीरीज में देखने को मिलेंगी। और केवल यहां पर Jimmy McGill ही नहीं, इसके अलावा जो एक ड्रग डीलर होता है जो आपको Breaking Bad के अंदर देखने को मिलता है, गोस्तावो, शायद मैंने उसका नाम सही से लिया, प्रोनाउंशिएट करने में प्रॉब्लम हो रही है, उसका भी थोड़ा बहुत आपको इसके अंदर वेटेज देखने को मिलेगा। और इसके बाद जो माइक है, जो एक गनमैन जैसे मैंने कहा, वो भी एक तरीके से इसमें अच्छी खासी इसमें भूमिका दिखाई गई है कि भाई वो अपनी लाइफ में कैसे उसने शुरू की, मतलब बिल्कुल स्टार्टिंग से नहीं, आपको देखने को मिलेगा कि वो हंसता नहीं है, क्या उसके पीछे रीजन है, उसकी क्या कहानी है और वो क्या क्या काम कर रहा है, कैसे मिलना हुआ सबका, तो सारे जो लिंक है इसमें हमें देखने को मिलते हैं। मतलब कि एक जो स्टोरी आपको कहीं ना कहीं मिस देखने को मिलेगी, मिसिंग होती है जो Breaking Bad के अंदर आपको लगेगा यार इसकी भी हमें कुछ कहानी दिखा दो, वो सारी चीजें आपकी इस सीरीज के अंदर पूरी कर दी जाएंगी। और इवन सच कहूं कि जब मैंने इस सीरीज को देखने की सोची थी तो मुझे लगा था यार इसमें क्या देखने को मिलेगा, एक लॉयर की कहानी तो देखने को मिलेगी, वो लो मतलब लो कर रहा है, वो लॉयर बना, इसमें कितना ही इंटरेस्ट आ जाएगा। लेकिन सच में जब इस सीरीज को देखने बैठा हूं इसमें इंटरेस्ट आया, डेवलपमेंट कैरेक्टर की बहुत अच्छी है, स्टोरी डेवलपमेंट काफी अच्छी है, आपको इंटरेस्ट आएगा। हर एक एपिसोड को आगे बढ़ते हुए आपको लगेगा यार इसमें आने वाले एपिसोड में क्या होने वाला है, तो आप हर एक कैरेक्टर से कनेक्ट हो पाएंगे। और सबसे अच्छी बात जो आपको इस सीरीज में लगेगी वो है परफॉर्मेंस। हाँ, स्टोरी भी बहुत अच्छी है, लेकिन जैसी परफॉर्मेंस इसके अंदर दिखाई गई वो इतनी ज्यादा रियलिस्टिक है, आपको लगेगा कि बस आपके सामने ही वो प्ले कर रहे हैं, प्ले क्या वो आपके सामने ही सब चीजें हो रही हैं, और इतना रियलिस्टिक इस शो को रखा गया है, मतलब आप हर चीज के ऊपर यकीन कर पाएंगे, उसका लॉजिक आपके सामने रखा जाता है। और ऐसा नहीं कि यार ऐसा भी हो सकता है क्या, मतलब आप वो ख्याली यानी इमेजिन नहीं कर सकते कि हाँ यार ऐसा हुआ होगा, हम मान लेते हैं, वो मान लेने वाली बात नहीं होती। इसमें आपको यकीन कर पाएंगे, ऐसी चीजें आपके सामने रखी जाती हैं और बहुत मजा भी आता है। और जितना मैंने इन तीन सीजन के अंदर जो बेटर कॉल टू सोल देखा है, भाई साहब मेरे दिल के अंदर इज्जत बढ़ गई है वोल्टर वोल्टर वाइट की, मतलब जो Breaking Bad के अंदर जो मेन खलनायक नायक जो भी है, भाई वो इंसान जब आता है, वो जब आप Breaking Bad, अब मन कर रहा है वापिस Breaking Bad देखना शुरू कर दूं, क्योंकि वो सबकी बैंड बजा देता है। मतलब जब अपने टाइम में वो दिखाया जाता है Breaking Bad के अंदर, उससे खतरनाक इंसान, उससे समझदार, उससे क्लेवर इंसान मैंने नहीं देखा। और सच में ये बेटर कॉल टू सोल देखने के बाद एहसास हो रहा है कि भाई अब वॉल्टर वाइट तो काफी ज्यादा एक ऊंची पहुंची हुई चीज है। वास्तव में आपको ऐसा फील होगा, और ऐसा फील हुआ जब मैंने इस सीरीज के तीन सीजन कंप्लीट कर लिए। वो क्या रीजन है, अब जब आप ये सारी सीजन देख लोगे, Breaking Bad भी आप देख चुके हो, बेटर कॉल टू सोल भी आप देख चुके हो, तो आपको समझ में आएगा कि भैया वॉल्टर वाइट जो है वो अलग ही लेवल का बंदा है। वास्तव में सच में मेरे दिल में उसके लिए तो इज्जत बढ़ गई है। हाँ खैर, अगर आप लोगों ने ये सीरीज नहीं देखी है तो जाकर देखो, और सच में दिल से रिकमेंडेड करना चाहूंगा, डेफिनेटली इसको जाकर देखो, बहुत आपको पसंद आने वाली है। जैसे जैसे एपिसोड आगे बढ़ेंगे आपका इंटरेस्ट और ज्यादा बढ़ता चलेगा। खासकर जो जो करेक्टर आप लोगों ने Breaking Bad में देख रखे हैं वो जब आपके सामने आते हैं, उनकी कहानी जब दिखाई जाती है, वो कैसे शुरू होते हैं, तमाम चीज़ें जब आपके सामने आती है तो आपका इंटरेस्ट मतलब कि हंड्रेड परसेंट इसमें बढ़ ही जाता है। अब यहाँ पर ये जो सीरीज़ है वो हिंदी में अवेलेबल नहीं है, जैसे Breaking Bad थी वो हिंदी में नहीं थी, इंग्लिश में ही आपको देखने को मिलेगी, लेकिन सब टाइटल हैं आपकी हेल्प के लिए, आप ईजिली उनको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि यार कोई हाई फाई चीज़ बोली गई है, नहीं, बहुत आसानी से वो चीज़ें समझ में आ जाएंगी। मेरी तरफ से इस सीरीज को मैं देना चाहूंगा, अभी तक सीजन थ्री ही देखी है, नाइन आउट ऑफ टेन, और डेफिनेटली आने वाले कुछ टाइम बाद इसका कंप्लीट एक रिव्यू करेंगे जिसमें मतलब अच्छे से बात कर लेंगे। अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो मैंने जैसे कहा डेफिनेटली जाकर आप इसको देखिए, और जिन्होंने देख रखी है तो वो कमेंट कर सकते हैं। वैसे भी एक या दो के अलावा कोई कमेंट करता नहीं है। बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।